नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज देखेंगे entrepreneurship and management concepts, important questions for all examinations by PK classes. तो दोस्तों आज के वीडियो में Entrepreneurship से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो यहां पे आपको Entrepreneurship and Management Concept को जो सिलेबस है, सबसे पहले इस सिलेबस को अपने ध्यान में रखते हुए आपको इसकी तैयारी करना पड़ेगी, क्योंकि सिलेबस काफी बड़ा है। यदि हम सेकंड यूनिट की बात करें तो second unit and third unit में बहुत सारी चीजें सिलेबस के अंदर दी हुई हैं, जिनके क्वेश्चंस एक यूनिट से ही आपके 10 क्वेश्चन 12 क्वेश्चंस बन सकते हैं। लेकिन यहां पे फिर भी मैं कोशिश किया हूं अपने हैंड से कि कम से कम क्वेश्चंस में आपके सिलेबस को कवर किया जाए। तो आइए दोस्तों देखते हैं important questions for entrepreneurship and management concept. तो दोस्तों जो छात्र PK Classes से जुड़े हुए हैं, जो PK Classes पर विश्वास करते हैं, उन सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद। एंड जो छात्र अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको समय से मिल सके। अभी आपके और कुछ बाकी है। तो सबसे पहले discuss the concept of supra system. Unit first का फर्स्ट क्वेश्चन है discuss the concept of supra system. Supra system के कॉन्सेप्ट क्या है, इसके बारे में बताइए। सेकंड क्वेश्चन है what do you understand by system concept. अब सिस्टम कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। थर्ड क्वेश्चन आपका रहेगा discuss the brief Steven Alter's 9 element work system model. Means Steven Alter's 9 element work system model के बारे में डिस्कस करिए, बताइए। फोर्थ क्वेश्चन आपका discuss the structure and performance of work system leading to customer delight. ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन है जो कि Entrepreneurship फर्स्ट यूनिट से कवर किया गया है। फिफ्थ क्वेश्चन रहेगा Write short note on law of requisite variety, functional and cross, cross functional system and sub system. ये हमारा राइट शॉर्ट नोट में या डायरेक्ट क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है। सिक्स नंबर का question, what are the difference between concept of feedback and feed forward. Feedback and feed, feed forward concept क्या है, इसमें अंतर बताइए। सेवेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है ये हमारा सेकंड यूनिट से कवर किया गया है। इसमें what is SWOT analysis, SWOT analysis क्या है, explain the procedure of SWOT analysis. तो दोस्तों PK Classes में इन सभी क्वेश्चन में मैक्सिमम क्वेश्चंस के वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हैं। यदि आपको लगता है कि आपको जरूरत है तो आप प्ले लिस्ट में जाकर Entrepreneurship and Management Concept या इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग की इसमें आप सर्च करेंगे तो इसमें से आपके अधिकतर क्वेश्चंस के वीडियो आपको PK Classes में मिल जाएँगे, जो वीडियो काफी अच्छे आपके लिए हो सकते हैं। अब एट्थ क्वेश्चन आपका है, discuss on the line staff and matrix organisation. Means जो line staff and matrix organisation होता है ये क्या है, क्या इसके फंक्शन होते हैं, क्या काम करता है, इसके बारे में बताइए। इसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन आपका, explain Maslow's need hierarchy theory. Maslow need hierarchy theory क्या होती है, इसके बारे में एक्सप्लेन करिए। टेंथ क्वेश्चन होगा, what do you understand by team work and stress management. Team work and stress management से आप क्या समझते हैं। Eleventh question, what are the function of HR department. HR means human resource department, मानव संसाधन विभाग, इसके क्या कार्य होते हैं, फंक्शन बताइए। एचआर के फंक्शन बहुत आसान है, ट्रेनिंग भी करवाता है, रिक्रूटमेंट भी करता है, प्लानिंग भी करता है। तो आपको ध्यान रखना है एचआर डिपार्टमेंट के फंक्शंस, एचआर डिपार्टमेंट क्या होता है, क्या काम करता है। इसके बाद एक्सप्लेन मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, जिसको आप एमआईएस के नाम से भी जानते हो, MIS means management information system को एक्सप्लेन करना है। एचआर डिपार्टमेंट के फंक्शंस या एचआर डिपार्टमेंट क्या होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ट्वेल्थ क्वेश्चन रहेगा, what is management. Management क्या है, write the function and importance of the management. Means आपको मैनेजमेंट क्या है इसको बताना है और आपको फंक्शन लिखना है और इसकी इंपॉर्टेंस, मैनेजमेंट की इंपॉर्टेंस क्या है और होता क्या है। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन रहेगा, what are the difference between leader and manager. अब हम बात जानते हैं कि भाई किसी भी कंपनी इंडस्ट्री की बात करेंगे तो वहां पे मैनेजर होता है, और हम चुनाव की बात करें, पॉलिटिक्स की बात करें तो वहां पे लीडर होता है। तो इन दोनों में क्या अंतर होता है, मींस लीडर एंड मैनेजर में क्या डिफरेंस है। इसके बाद फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन आपका रहेगा, write short notes on motivations, attitudes and personality traits. Means बहुत सिंपल क्वेश्चन है। इसके बाद थर्टीन नंबर के बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, sorry fifteen number, draw and explain break even point. ये हमारी नेक्स्ट यूनिट आ जाएगी। ब्रेक इवन पॉइंट को ड्रा करिए, एक्सप्लेन करिए। ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है। ब्रेक इवन पॉइंट वह है जहां पर नो प्रॉफिट नो लॉस, किसी भी कंपनी को ना तो कोई घाटा है और ना ही कोई लाभांश है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन रहेगा, write short notes on features of marketing, market targeting, concept of need, want and demand. Seventeenth number question, what is marketing, give the goals of marketing. Marketing क्या है, मार्केटिंग के गोल्स बताइए क्या होते हैं। इसके बाद एटीन नंबर का जो क्वेश्चन है, what are the difference between marketing and selling. Marketing and selling में क्या अंतर है। Nineteenth number question, explain payback period, NPV and capital budgeting. Means ये हमारे राइट शॉर्ट नोट्स में भी पूछे जा सकते हैं या इसमें से सीधा क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि पेबैक पीरियड क्या है, एनपीवी एंड कैपिटल बजटिंग। अब आपको ये ध्यान रखना है, जो management entrepreneurship and management concept subject है, इसमें आपके जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें एक क्वेश्चन के साथ दो दो क्वेश्चन और अटैच होंगे, क्योंकि ये सब्जेक्ट ही ऐसा है कि आपका सीधा सीधा नहीं, एक क्वेश्चन के साथ आपके तीन क्वेश्चन जोड़ दिए जाएंगे। जैसे अभी आपने ऑटोमोबाइल में देखा, व्हीकल एरोडायनामिक के साथ उसकी लोकेशन आप इंजन का अटैच कर दिया, ड्राइवर्स विजिबिलिटी के साथ कोई दूसरा अटैच कर दिया। सिमिलर यहां पे आपका आपको देखने मिलेगा, कहीं एडवांटेज जोड़ देंगे, कहीं डिसएडवांटेज, कहीं ऑब्जेक्टिव, कहीं फीचर्स। तो आपको ये ध्यान रखना है, इस सब्जेक्ट में आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, सिर्फ आपको सीरियसली इसको रीडिंग करना है और आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे। ठीक, अब हम देखेंगे दोस्तों ट्वेंटी क्वेश्चन What do you understand CRM and market research? CRM entrepreneurship में क्या होता है एंड मार्केट रिसर्च से आप क्या जानते हैं? 21 question, what is productivity and its types? अभी हमारी नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट हो गई, प्रोडक्टिविटी क्या है और उसके क्या प्रकार हैं। Write the objective of time measurement या टाइम स्टडी। टाइम मेजरमेंट के क्या ऑब्जेक्टिव हैं इसके बारे में बताइए। What is JIT approach, just in time. ये आ गई हमारी Japan, Japanese technology just in time approach क्या होता है। Write the advantages and disadvantages of JIT, means just in time. तेईस twenty three questions, explain total productive maintenance in details, means TPM जो है इसके लिए आपको डिटेल्स में एक्सप्लेन करना है। Twenty fourth question, what do you understand by TQM. अब 24 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें कह रहा है कि आप टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट या टीक्यूएम से आप क्या जानते हैं। Write the benefits of TQM, TQM के फीचर्स या बेनिफिट्स के बारे में लिखिए। 25 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, write short notes on quality function development, जिसको हम क्यूएफडी बोलते हैं, एंड सिक्स सिग्मा। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट के क्वेश्चंस में से आपके कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन आपको मिल ही जाएँगे। तो means quality function development and six sigma, ये सभी PK Classes में उपलब्ध हैं वीडियो। 26 questions, what do you understand by project management and lean manufacturing, इन दोनों के बारे में आप क्या जानते हैं बताइए। 27 question, what are the difference between entrepreneur and manager. Entrepreneur and manager में क्या अंतर है। ये हमारे अब लास्ट यूनिट से क्वेश्चन जुड़ेंगे, 4-5 क्वेश्चन हैं जो कि लास्ट यूनिट में चूज किए हैं। तो इसमें एंटरप्रेनर एंड मैनेजर के बीच में अंतर। 28 question, explain the role of entrepreneurship in economic growth, growth of nation, means हमारे राष्ट्र की ग्रोथ में Entrepreneurship का क्या रोल होता है, या यहाँ पे यह भी आ सकता है economic growth of India, means जो Entrepreneurship या एंटरप्रेन्योर होते हैं इनका हमारे राष्ट्र की ग्रोथ में क्या योगदान होता है। ठीक, इसके बाद उनतीस नंबर का क्वेश्चन जो है, explain in detail source of fund या finance for an entrepreneur. Means like मैं एंटरप्रेन्योर हूं, अब मैं कोई भी बिजनेस स्टार्ट करूंगा तो मुझे पैसा कहां से मिलेगा, इसके बारे में आपको बताना है। कौन कौन से सोर्सेस होते हैं जहां से हमें अपने बिजनेस के लिए पैसा मिल सकता है। ठीक, थर्टी नंबर का जो क्वेश्चन है, explain the entrepreneur development programme. जैसे कि आपके कॉलेज वगैरह में आपके डिपार्टमेंट हर साल कोई ना कोई एक एंटरप्रेन्योर डेवलपमेंट प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करता है, जिसको आप एमएसएमई के नाम से जानते हैं। तो आपका एमएसएमई क्या है, इस पे भी लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आपको ध्यान रखना है, मिनी माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस। ठीक, तो एमएसएमई या एंटरप्रेन्योर जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसके बारे में बताना पड़ेगा। इसमें से जो लास्ट क्वेश्चन मैंने रेफर किया है, write short notes on entrepreneur traits, theory of entrepreneur, export promotion and indigenization, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो आज के वीडियो में PK Classes के अनुसार मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस आना चाहिए। ठीक, ये मेरा अपना पर्सनल अनुभव है जिसके आधार पर मैंने आपके सिलेबस को सामने रख के इन क्वेश्चंस को चूज किया है कि आपके एग्जाम में इसमें से अधिकतर क्वेश्चंस आपको देखने मिल सकते हैं। ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.